Hello everyone, welcome back to the Rana Academy. तो पिछले एक दो लेक्चर से लगातार हम जो हमारा चैप्टर नंबर 12 है उसकी एक्सरसाइज that is 12A उसके क्वेश्चन आंसर हम डिस्कस कर रहे हैं। बट शायद आपको पता लग गया होगा कि उसमें पार्ट्स ही बहुत ज्यादा है, तो इसलिए बहुत ज्यादा टाइम भी लग रहा है और बहुत सारी वीडियोस भी बन रही हैं। लेकिन आज के लेक्चर के अंदर मैं आपका ये जितने भी क्वेश्चन रह गए थे, अ, एक्सरसाइज 12A के, मैं उसको खत्म कर दूंगा। और हाँ, ऊपर जितने भी चैनल और जो पेजेस दिए गए हैं उनके जो लिंक्स हैं वो हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए हैं। तो बिना कोई टाइम वेस्ट किए चलिए शुरू करते हैं। सो देखिए बेटा, सबसे पहला क्वेश्चन ये है कि draw, uh, structural formula for each of the following compound, जैसे कि आइसोमर ऑफ एन ब्यूटेन। तो देखिए बेटा, पहले तो नॉर्मल ब्यूटेन आपके लिए बना देता हूँ। ब्यूट का बेसिकली मतलब होता है कि चार कार्बन है, एंड नॉर्मल मतलब होता है स्ट्रेट चेन के अंदर है, एन का मतलब होता है स्ट्रेट चेन में आपने लेना है, एन का मतलब होता है कि एल्केन फैमिली को बिलोंग करता है, मतलब सिंगल बॉन्ड्स हैं। तो, अम, ये आ जाएगा बेटा C H three, that is C H two, और फिर सी एच टू, और ये आ जाएगा बेटा सी एच थ्री। तो ये मेरा नॉर्मल ब्यूटेन है। बट जो आंसर पूछा गया है वो ये है कि आपने स्ट्रक्चरल फॉर्मूला बनाना है आइसोमर ऑफ एन ब्यूटेन का। तो एक काम करता हूं, ये वाला बेटा मैं आइसोमर यहाँ पे बना देता हूं, ये लीजिए। सो इसको कहते हैं टू मिथाइल प्रोपेन। तो ये इसका आइसोमर है। तो पहले का पार्ट का जो आंसर है वो यही है आपका, ठीक है। उसके बाद बेटा हमारे पास आता है विनेगर। आ, जो विनेगर होता है ना बेटा, वो बेसिकली हमारे पास होता है that is C H three C O O H, मतलब इथेनोइक एसिड जो होता है बेटा उसी को ही विनेगर कहा जाता है। और ये है, आ, इसका मतलब कहते हैं ना फॉर्मूला, मॉलिक्यूलर फॉर्मूला। अब रह गया इसको बनाना कैसे है। देखिए स्ट्रक्चर फॉर्मूला बनाने के लिए आपको मैं ऑलरेडी बताया कि इसके हर एक चीज को आपने अच्छे से डिफाइन करना होता है। आ, इसमें बेटा डबल बॉन्ड ओ लगेगा, यहाँ पे बेटा ओ एच लगेगा बेटा आपके पास लाइक this, और यहाँ हाइड्रोजन, यहाँ हाइड्रोजन और यहाँ हाइड्रोजन बेटा, बस इसके साथ आपका ये जो बी पार्ट है ये कवर हो जाता है। फिर बात आती है बेटा हमारे पास सी पार्ट, ये कहता है टू प्रोपेनोल, प्रोपेनोल, ठीक है, टू प्रोपेनोल ना। सो प्रोप का बेसिकल तो मतलब यही है, एक दो तीन, ये हो गया। टू मतलब हो गया कि सेकंड कार्बन पे आपका ओ एच ग्रुप होना चाहिए, तो लीजिए बेटा ओ एच ग्रुप भी मैंने बना दिया। अब बात रह जाती है कि इसके हाइड्रोजन कंप्लीट करने हैं, तो one, this is two, this is three, आ, ये एक आ गया बेटा, ये इसका, इसका और ये इसका, लीजिए अब ये बेटा आपको यहाँ पे खत्म हो जाता है। सो अब हम बात कर लेते हैं बेटा इसके डी पार्ट की। देखिए बेटा डी पार्ट के अंदर क्या है, इथेनल है। तो बेसिकली होता है C H three C H O, बेटा ये इथेनल होता है, दो कार्बन आपको दिखाई दे रहे होंगे। हाँ, स्ट्रक्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो सी डबल बॉन्ड O और नीचे बेटा आपके पास H, ये होता है बेटा आपका, ठीक है। अब मुझे यहाँ के H, यहाँ का H और यहाँ का H ये कंप्लीट करना है, तो लीजिए ये स्ट्रक्चरल फॉर्मूला आपका इथेनॉल का बन जाता है। अब हम बात कर लेते हैं बेटा एसीटोन की। एसीटोन का मतलब होता है, मैं दिखा देता हूँ बेटा, C S three C O C H three, बेटा ये बेसिकली आपका एसीटोन है, मतलब ये कि सी सी सी, ये देखिए ये आ गया आपके पास, ठीक है। अब यहाँ पे बेटा एक एच, एक एच ऊपर, एक एच नीचे, सिमिलरली बेटा एक एच यहाँ, एक एच यहाँ, एक एच यहाँ, तो ये जो आप देख रहे हो ये एसीटोन का आपका, जो है स्ट्रक्चरल फॉर्मूला हो जाता है। Di ethyl ether, di ethyl ether का मतलब होता है बेटा देखो C S three O C S three, C two H five, di ethyl है ना, मिथाइल नहीं है इसलिए। सो, कहने का मतलब है ये कुछ होगा इस तरह से, C two H five O, then C two H five, ये है। अब बनाना कैसे है ये आपको बड़ा वैसे तो आसान है ही है। देखिए क्या करना पड़ेगा आपको, C C O C and, C, basically बेटा ये आपका बनेगा, मतलब ये हो गया hydrogen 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 hydrogen. देखिए बेटा बस बात सिर्फ इतनी है यार कि मेरे को टेट्रावेलेंसी कंप्लीट करनी हो तो कोई बात नहीं है इसके अंदर। I hope आपको ये वाला जो पार्ट है ये समझ में आ गया होगा। और हाँ ये भी दिया है कि what is use to, actually क्या है कि इनकम्प्लीट क्वेश्चन है, मैंने इसके ऊपर इसको चेक किया था, तो एक्चुअली क्या है कि what word is used यहाँ पे आना था, ठीक है। तो मैं आपके लिए यहाँ पे लिख देता हूँ, कहता है what word is use to describe these compounds taken together. तो इसका जो आंसर है, uh, बहुत सिंपल है, वो है organic कंपाउंड, ऑर्गेनिक कंपाउंड। तो ये बेटा इसका सही आंसर है, ठीक हो गया। सो, अब हम बात कर लेते हैं बेटा नेक्स्ट क्वेश्चन की। अब जो नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा उसमें कहता है कि what is the special feature of the structure of ethene. देखिए बेटा आप अच्छी तरह जानते हो कि अगर मुझे इथीन बनाना है तो मुझे डबल बॉन्ड, अ, लेना पड़ेगा दो कार्बन के बीच में, फिर दो हाइड्रोजन यहाँ पे और दो हाइड्रोजन यहाँ पर। और अगर मैं इथाइन की बात करता हूं तो वो हो जाएगा बेटा आपका सी ट्रिपल बॉन्ड सी, एक एच यहाँ एक एच यहाँ। तो मेन स्पेशल फीचर यही है कि in this condition in the first part carbons are bonded with double bond and the second bond it is triple bond. So that is the main और special feature of this structure, right? So next part में कहता है बेटा कि what type of reaction is common to both the above compounds. तो देखिए बेटा हमने इसके बारे में स्टडी किया था कि ये एक अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है। अनसैचुरेटेड वो होता है बेटा जिसमें डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड होता है, सिंगल बॉन्ड वाले को सैचुरेटेड कहा जाता है।
सो, um, इनमें एडिशन रिएक्शन टेक प्लेस करती है। फिर नेक्स्ट पर कहता है कि why methane does not undergo this type of reaction. बेटा सिंपल सी बात है, मीथेन के अगर आप एक स्ट्रक्चर को देखो तो ये इसका स्ट्रक्चर है, ये किसका है, ये मीथेन का स्ट्रक्चर है आपका। इस कंडीशन में बेटा ये सब सिंगल बॉन्ड है, तो आ, सिंपल सी बात यह है कि जो भी कोई एक एक्स्ट्रा एटम या कोई भी फंक्शनल ग्रुप या कुछ भी अटैच होगा तो वो इसको ना सब्स्टिट्यूट करेगा, ठीक है। आ, वो इसको मतलब उसके साथ ऐड नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि देखो अगर मैं इथीन की बात लेता हूं तो इथीन के अंदर डबल बॉन्ड होता है, राइट। उनमें से एक बॉन्ड टूट जाएगा और उन जैसे मान लो अगर मैं कहता हूं कि ये है बेटा डबल बॉन्ड सी था, अगर ये टूट गया तो क्या होगा, एक बॉन्ड तो अभी भी है और साथ में एक एक आपके पास फ्री इलेक्ट्रॉन इसको मिलते हैं, जिसकी वजह से कोई और जो पर्टिकुलर हमारे पास जो कोई भी एटम्स हो गया, कुछ भी होगा जो यहाँ पे जाके ऐड हो सकता है। So therefore addition reaction possible होता है अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स के अंदर, सैचुरेटेड में पॉसिबल नहीं होता है। फिर कहता है कि what is the IUPAC name of the dimethyl ether. अरे मिथॉक्सी मीथेन बेसिकली यही इसका नाम होता है। मैं आपको दिखा देता हूँ ये है क्या, जैसे C S three O C S three, तो हम इसको जो आईयूपीएसी में बोलते हैं इसको बोलते हैं मिथॉक्सी दैट इज मीथेन। तो बेटा बस इस तरीके से आपने इसका नाम देना है। नेक्स्ट बेटा आपके पास आता है कि which type of reaction will ethane and ethene undergoes. बेटा सिंपल सा अभी अभी जस्ट आपको बताया कि पहले केस में हमारा जो होता है सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन होता है बेटा हमारे पास, और अगर मैं दूसरे पार्ट की बात करता हूं तो उसमें होता है एडिशन रिएक्शन। एडिशन रिएक्शन देखो इजी से है, आप आराम से कर सकते हो। चलिए मैं अब आपको नेक्स्ट क्वेश्चन करवाता हूं। सो नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है बेटा कि देखिए ये जो आपको यहाँ पर वर्ड्स दिए गए ना, आपने इसी का इस्तेमाल करना है और ये जो फिल इन द ब्लैंक्स है इसको कंप्लीट करना है। तो कहता है the alkanes form an homologous series. Simple सी बात है बेटा, यहाँ पे आएगा होमोलोगस सीरीज है with the general formula C N H two N plus two. आपको पता ही है बेटा ये बहुत इजी सा है। एल्केन्स आर, अभी आपको बताता है सैचुरेटेड होते हैं बेटा, सैचुरेटेड, और ये हाइड्रोकार्बन यहाँ पे आएगा, हाइड्रोकार्बन, ठीक है, हाइड्रोकार्बन होते हैं। एंड विच अंडरगोज कौन सा रिएक्शन था आपका, सैचुरेटेड है ना, तो आएगा आपका सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, है ना, ये वाला लिखा हुआ है यहाँ पे सब्स्टिट्यूशन, तो सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन आपको बता दिया बेटा, रीजन रीजन सब आपको पता है। नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या कहता है, नेक्स्ट क्वेश्चन में कहता है कि draw the structural formula of a compound with two carbon atoms in each of the following case. तो पहला कहता है कि एक एल्केन बनाओ जिसमें कार्बन कार्बन में सिंगल बॉन्ड हो। देखिए तो सिंपल ही है, ये, ये देखिए कुछ भी नहीं है यार। अब आपको देखो इतना मैंने करवा दिया है कि मुझे इतना तो बिलीव है कि अब आपको ये बातें समझ आनी शुरू होगी कि करना कैसे है आपने। अल्कोहल की बात करें दो कार्बन के साथ तो बेटा देखो सी सी और यहाँ पर बेटा डबल बॉन्ड ओ, नहीं डबल बॉन्ड नहीं आएगा, वो हमारा कीटोन ग्रुप में या उसमें आता है, कार्बोक्सिलिक में आता है। तो यहाँ बेटा ओ एच और ये जो आप देख रहे हो यहाँ पे सी, यहाँ पे एच, यहाँ पे एच और नीचे बेटा एच और एक एच यहाँ, एक एच यहाँ। तो बेटा ये है आपका, आ, वैसे तो ये इथेनॉल है आपका जो दिख रहा है यहाँ पे, तो वही है बेटा। नेक्स्ट कहते हैं unsaturated hydrocarbon with carbon to carbon triple bond. तो इजी सा ही है बेटा, कुछ भी नहीं था ये तो। सी एक दो तीन सी, ये हो गया एच बेटा, ये आपका एच हो गया, that's it, कुछ भी नहीं है ये तो आपका, ठीक है। नेक्स्ट है ethane, ethene, ethanoic acid, ethyne, ethanol. From the above name the compound with OH। आपको पता है बेटा कि अल्कोहल होता है, राइट। सो ये कोई बड़ी बात नहीं है, आपको इसका पता आंसर ये बेटा, इसका जो आंसर है वैसे तो इथेनॉल है, ऑलरेडी आपको दिया हुआ है। सी ओ ओ एच ओइक एसिड होता है तो इथेनोइक बन जाएगा बेटा, ज्यादा कुछ सोचने की लोड़ ही नहीं है हमें, ठीक है, आराम से इसका आंसर हम दे सकते हैं। आ, ये देखो C N H two N ene का होता है बेटा हमेशा, ये ईन का, तो ये इसका राइट आंसर है, ठीक है, डन। आगे चलते हैं। कहते give the correct IUPAC name and the function group of each of the compounds whose structure formula are given below. देखिए सिंपल सा मैं आपको बता देता हूं। uh, ये बेटा ये जो आपको यहाँ पे दिया है ये एक that is C H O, मतलब एल्डिहाइड को बेसिकली uh, ये रिप्रेजेंट करता है। तो एक दो तीन है तो ये बन गया बेटा प्रो पे, देखो प्रोपेन है ना, प्रोपे वन अल, वैसे तो ये आपका प्रॉपर बनेगा कैसे, जैसे वन टू थ्री, देखिए हमने इसका नाम लिया तो ये आ गया। और ये जो है बेटा ये अल्कोहल को रिप्रेजेंट कर रहा है, तो ये आ जाएगा बेटा आपके पास प्रो पे न वन ओल, बस ये फर्क है बेटा दोनों के बीच में। आ, इसमें एल्डिहाइड बेटा फंक्शनल ग्रुप है, that is C H O aldehyde, aldehyde है बेटा आपके पास। और इस अच्छा पहचान पता क्या है, पहचान समझ लो बेटा कि अगर कार्बन के साथ सिंगल बॉन्ड के साथ ऑक्सीजन लगा और हाइड्रोजन लगा तो ये ओल होता है, अगर कार्बन के साथ डबल बॉन्ड ओ और एच लगा तो ये एल्डिहाइड ग्रुप होता है। तो ये फर्क है बेटा इसमें, ठीक है, ये ओ एच है और ये अल्कोहल, ठीक है, ये इसको रिप्रेजेंट करता है, उसके फंक्शनल ग्रुप को रिप्रेजेंट करता है। नेक्स्ट ये है, कहता है IUPAC name of the homologous series, ये तो बड़ा आपको पता ही है। अगर मैं इसकी बात करता हूं, ओके, सो ये तो है बेटा आपका एल्कीन, ठीक है, ये एल्काइन है, और ये एल्केन है, ठीक है, दिस इज एल्केन। तो एल्कीन, एल्काइन और alkane. Characteristic bond type, okay, इसमें आता है बेटा डबल बॉन्ड, इसमें है ट्रिपल बॉन्ड और लास्ट में सिंगल बॉन्ड दिया हुआ है। सो नेक्स्ट कहता है बेटा IUPAC name of the first member of the series. देखिए बेटा जहां तक एल्केन की बात करें तो एक कार्बन हम हमारा जो सबसे पहला मेंबर होता है उसमें एन को वन पुट करते हैं, तो ये बेटा हमारा मीथेन होता है, कोई प्रॉब्लम नहीं है क्योंकि सिंगल बॉन्ड है ना। लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि जब हम एल्कीन और एल्काइन के बारे में बात करते हैं तो उसके अंदर डबल बॉन्ड होना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कार्बन हाइड्रोजन के साथ, मतलब ये जो कार्बन है जिसमें अगर आपको यहाँ पे बना के दिखाऊं, कार्बन जो है हाइड्रोजन के साथ डबल बॉन्ड नहीं बनाता, बिल्कुल नहीं बनाता। तो सबसे पहला मतलब मेंबर तभी हो सकता है जब वो कार्बन अपने ही कार्बन के साथ कोई लिंक बनाए। तो इसमें एन को टू पुट करना पड़ता है फॉर द फर्स्ट वन, ठीक है। तो कम से कम मतलब दो होने चाहिए तब जाके आप डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड बना सकते हो। कहने का मतलब ये है यहाँ पे। तो सिर्फ इसी वजह से आ, ये तो हो जाता है बेटा आपका इथीन और ये बन जाता है बेटा इथाइन, ठीक है, ये इथीन और ये इथाइन बन जाता है। अच्छा, type of reaction with chlorine, with chlorine, देखिए सिंपल सी बात है, मैंने आपको ऑलरेडी बता दिया था कि ये जो होता है ये सब्स्टिट्यूशन है बेटा, सब्स्टिट्यूशन जो एल्केन है वो सब्स्टिट्यूशन करता है, बाकी बेटा जितने भी आपके अनसैचुरेटेड वो एडिशन रिएक्शंस हैं, तो ये इसका रिक्वायर्ड आंसर है। नेक्स्ट पार्ट में कहता है फिलिंग द ब्लैंक्स। इजी है यार, अब तो अब तुम फटाफट कर ही लोगे, वो बड़ी बात है नहीं आप लोगों के लिए, राइट। सो जल्दी से खत्म करते हैं अब इसको। Alkenes are the, uh, are the alkenes are the homologous series of, uh, that is unsaturated hydrocarbons. They differ from alkanes due to the presence of, uh, a double bond. ठीक है, डबल बॉन्ड होता है ना एल्कीन्स के अंदर, uh, okay, uh, due to the presence of double bond. Alkenes mainly undergo addition reaction, substitution नहीं होता आपका। ओके, सो उसके बाद बेटा नेक्स्ट आता है the organic compound which undergo substitution reaction is. Substitution सिर्फ एल्केन वाले में होता है जिसका जो जनरल फॉर्मूला है C N H two N होता है, तो ये वाला सेटिस्फाई हो रहा है क्योंकि अगर एन को टू पुट करूंगा तो टू टू जो फोर, फोर प्लस टू सिक्स, तो ये सेटिस्फाई है। बाकी किसी में सेटिस्फेक्शन जो है होने रही। टेन टू ट्वेंटी होता है, ये माइनस टू को ये एल्काइन को रिप्रेजेंट कर रहा है बेटा, ये एल, एल्कीन को ये भी, ये आपका है सी एन, ये, ये आपका जो है एल्काइन को रिप्रेजेंट कर रहा है ये भी, ठीक है। तो ये एल्केन वाला हमेशा ढूंढना होता है, तो ये आपका सही आंसर है। Draw the structural formula of the two isomers of butane. बना देते हैं जी, अगर आप बोलते हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। देखो सबसे पहले बात नॉर्मल दिखा देते हैं, वन टू थ्री फोर, ये, uh, अब आपको बड़ा आ गया ना, जैसे मैं सीधा सीधा लिख रहा हूँ बेटा, C S three, C S three, C H two, C H two, ये तो बेटा हो गया पहले नॉर्मल ब्यूटेन। अच्छा उसके बाद आपके पास है एक दो तीन, ये लीजिए बेटा आपका यहाँ पे मैंने बना दिया, तो ये आ गया C H three, C H, C H three, C H three, तो ये आ गया बेटा आपके पास that is two methyl propane, ये आपके पास आ गया। तो ये दो बेटा आपके स्ट्रक्चरल, अ, जो है आइसोमर्स हैं मेरे ब्यूटेन के, ठीक है। हाँ, उस आईयूपीएसी बोला तो मैं इसका नाम दे देता हूँ, दिस इज, अ, आपके पास आ जाएगा दैट इज ब्यूटेन, वैसे तो नॉर्मल ब्यूटेन भी कहते हैं हम अपना, और ये जो है हमारे पास है that is two methyl, two methyl, uh, that is, uh, propane, propane, ठीक है। तो यही बेटा आपके पास यहाँ पे बनेगा, ठीक है। ये, अ, ये इजी है, बहुत मुश्किल नहीं है ये चीज आपका। फिर कहता है the structure hydrocarbon containing two carbon atoms, name करो, ठीक है। तो दो कार्बन एटम है, तो पहले पार्ट का जो आंसर है वो हमारे पास आ जाएगा बेटा ईथेन, ये हमारा हो जाएगा, सैचुरेटेड है तो मतलब एल्केन फैमिली के साथ दो कार्बन है तो ईथेन बन गया। फिर कहता कि तीन कार्बन होने चाहिए अल्कोहल वाला, है ना, तो ये आ गया बेटा आपका प्रोपेन वन ओल, या प्रोपेनोल भी आप इसको लिख सकते हो, प्रोपेनोल भी आप इसमें लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं आएगी आपको, ठीक है। एंड लास्ट बेटा आता है triple bond hydrocarbon with two, uh, two carbon atom. देखो सी बॉन्ड बड़ा आसान है, सी ट्रिपल बॉन्ड बेटा सी है। अब इस केस के अंदर बेटा हमारे पास एच है, ये एच है, तो बेटा इसका नाम है हमारे पास दैट इज ईथाइन, तो ये इसका नाम है। आई होप आपको ये जो क्वेश्चन है और उनके आंसर बेटा समझ में आगे होंगे, ठीक है। तो आज के लेक्चर के अंदर हमने फाइनली बेटा जो 12A जो एक्सरसाइज थी उसके जितने भी क्वेश्चंस थे उनके आंसर्स हमने डिस्कस कर लिए हैं। आई होप आपको ये जो क्वेश्चन है और उनके आंसर समझ में आगे होंगे। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आ रही है तो please, uh, like it, share it and subscribe it. आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much.